हेलो जय हिंद दोस्तों, यहाँ पर मैं आईटीआई छात्रों का कमेंट्स देखने के बाद ही मैं वीडियो लेकर आ रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर आईटीआई छात्र लगातार पूछ रहे हैं, जो भी छात्र यहाँ पर आईटीआई का सीबीटी एग्जाम देकर आ रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर जितने भी छात्र आईटीआई कर रहे हैं उनका आईटीआई का first year second year all back परीक्षा है। वे छात्र यहाँ पर आईटीआई का सीबीटी परीक्षा देकर आ रहे हैं, trade theory, employability skill, workshop, calculation and science, engineering drawing का। और साथ ही साथ यहाँ पर जितने भी छात्र बैक परीक्षा के हैं वो भी यहाँ पर एग्जाम देकर आ रहे हैं। तो वे छात्र यहाँ पर पूछ रहे हैं कि उनका आईटीआई का रिजल्ट कब तक आएगा और यहाँ पर आईटीआई का रिजल्ट आएगा तो उनमें कितना नंबर पर पासिंग मार्क है, हम कितना नंबर लाएँ कि पास हो जाएंगे। तो फाइनली मैं यही आप लोगों को बताने वाला हूँ कि आप लोगों का आईटीआई में कितना नंबर लाएंगे आप लोग कि आप लोग पास हो जाएंगे, ठीक है। तो आप लोगों को वीडियो पर बने रहना है, लेकिन उससे पहले आप लोग हमारे चैनल पहली बार आए हैं, मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो आप लोग मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ चैनल पर नए हैं तो आप लोग सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, जो कि आपको नीचे एक लाल बटन दिख जाएगा सब्सक्राइब वाला, उसको दबाना है, बेल आइकन को आल आल पर प्रेस कर लेना है और आप तक आईटीआई जुड़ी सभी जानकारी सबसे पहले आप तक पहुंचती रहेगी, क्योंकि आईटीआई रिगार्डिंग कोई भी अपडेट्स आप लोगों की आती है और आईटीआई क्लास भी आपको इस चैनल पर मिलता है। तो आज ही आप लोग हमारे चैनल से जुड़ जाइए, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को आल प्रेस कर लीजिए, क्योंकि आप लोग इस चैनल से जुड़ जाएंगे तो कोई भी नोटिस आपको मिलने से वंचित नहीं रहेगी। साथ ही साथ यहाँ पर टेलीग्राम ग्रुप मैंने बनाया है आप लोगों के लिए, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही मिल जाएगा। आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पर लिंक दिया गया है, आज ही आप लोग ग्रुप में जुड़ जाइए, क्योंकि वहाँ पर 2000 प्लस मेंबर शामिल हो चुके हैं। तो आज ही आप लोग भी जुड़ जाइए, क्योंकि आईटीआई ग्रुप डिस्कस भी आईटीआई के स्टूडेंट करते हैं किसी भी प्रॉब्लम को लेकर। तो आइए यहाँ पर मैं आप लोगों को बताता हूं कि आप लोगों का आईटीआई में पासिंग मार्क क्या रहेगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए, मैं पिछले ईयर के आईटीआई मार्कशीट पर आ चुका हूँ, जो कि यहीं से आप लोगों को बताऊँ कि आप लोगों का आईटीआई में पासिंग मार्क कितना रहेगा। इसके बाद मैं आप लोगों को बताऊँ कि आप लोगों का रिजल्ट कब तक जारी किया जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोगों का जो एग्जाम होता है आईटीआई में, उसमें आपका trade theory, employability skill, workshop, calculation and science, engineering drawing और आपका एक होता है प्रैक्टिकल का एग्जाम। तो इन्हीं नंबर आपको मिलते हैं, इतने आपका पेपर होते हैं पाँच, तो इन्हीं के आधार पर आपको नंबर दिए जाते हैं। और आपका एक होता है सेशनल मार्क, वो भी कितना मिलेगा आप लोगों को ये मैं आप लोगों को बताऊंगा, और कैसे आपको मिलता है ये भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए, आपका जो ट्रेड थ्योरी का एग्जाम होता है वो आप लोगों का सौ मार्क्स का होता है, जिनमें आपका मिनिमम पासिंग मार्क आपका रहता है तैंतीस नंबर। यहाँ पर आप लोग बिल्कुल सही देख पा रहे हैं, आप लोगों का सौ मार्क्स का ट्रेड थ्योरी का एग्जाम होता है, जिसमें आप लोग तैंतीस नंबर अगर लाते हैं तो आप लोग पास हो जाते हैं, ठीक है। और यहाँ पर आपका जो है Employability skill, workshop calculation and science और साथ में इंजीनियरिंग ड्राइंग। तो यह पेपर आप लोगों का जो होता है यह आपका 50 नंबर के होते हैं। तीनों पेपर आप लोग कितने नंबर के होते हैं? तीनों पेपर आपका 50 नंबर के होते हैं, चाहे आपका ट्रेड यहाँ पर वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस हो, इंजीनियरिंग ड्राइंग हो या फिर आपका यहाँ पर आपका एम्प्लॉयबिलिटी स्किल हो, ठीक है। तो यह तीनों पेपर आप लोगों के 50 नंबर के होते हैं, जिनमें आपको 70 नंबर लाना है, ठीक है। यहाँ पर 70 नंबर आप लोग लाएंगे तो आप लोग पास हो जाएंगे। आपका मिनिमम मार्क यहाँ पर है 17 नंबर, ठीक है। तो आप लोगों का हो गया ट्रेड थ्योरी में 33 नंबर और workshop calculation and science employability skill और आपका इंजीनियरिंग ड्राइंग में अगर आप लोग 70 नंबर लाते हैं तो आप लोग पास हो जाएंगे। अब बात आता है आप लोगों का ट्रेड प्रैक्टिकल का। तो फ्रेंड्स आप लोगों का टोटल मार्क्स होता है ट्रेड प्रैक्टिकल का 250 नंबर, जिनमें से आपको अगर 150 नंबर मिल जाते हैं तो आप लोग पास हो जाएंगे। और साथ ही साथ आप लोगों का सेशनल मार्क्स वगैरह जो है वो आपका 200 का रहता है, जिनमें आप लोगों को 120 मार्क्स आपको मिल जाता है तो आप लोग पास हो जाएंगे, ठीक है। तो यह आप लोगों का पासिंग मार्क है। और यहाँ पर आप लोगों का रिजल्ट के लिए डिजिटल के यहाँ पर नोटिस आ चुका है, जिसका लिंक मैं आपको आई बटन पर दे दूंगा या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक आपको दे दूंगा, वहाँ से जाकर आप लोग वीडियो को देख लें कि आपको लोगों का रिजल्ट कब तक जारी किया जाएगा। बिल्कुल नोटिस का मैं आप लोग को बताया हूँ, तो आप लोग ग्रुप से भी जुड़ जाइए और जाकर आप लोग डिस्क्रिप्शन में लिंक आप लोग को दिया गया है, वीडियो को भी देख लीजिए ताकि आपको रिजल्ट के लिए मालूम हो जाए कि आपका रिजल्ट कब तक आने वाला। धन्यवाद।